Hello everybody, welcome to ashish singh lectures. I am Madiha Khan, your friend, who is here to help you with your English language. तो आ, हमारा जो चैप्टर चल रहा था Triumph Of Surgery, जहाँ पे मैंने तुम्हें बताया था कि विदाउट कोई सर्जरी यहाँ पर सर्जरी की जीत होगी, है ना। और story हमारी कहाँ तक पहुँच गई थी कि अब जो ट्रिकी है वो थोड़ा प्रोग्रेस कर रहा था और अब वो थोड़ा एक्टिव भी रह रहा था और उसे मज़े भी आ रहे थे वहाँ पर। लेकिन साथ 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 जो है वहाँ पे जो डॉक्टर्स थे उनको भी काफ़ी मज़े आ रहे थे, क्योंकि मिसेस पम्फ्रे जो है काफ़ी अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें ट्रिकी के लिए भेजती थी। बट क्योंकि ट्रिकी को अभी बहुत स्ट्रिक्ट डाइट पर रखा गया था तो वो सारी चीज़ें कौन एंजॉय कर रहा था, सारे डॉक्टर्स एंजॉय कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। अब आगे story में क्या हुआ वो जानते हैं। They, they were days of deep content, starting well with the extra egg in the morning, improved and sustained by the midday wine and finishing luxuriously round the fire with the brandy. ठीक है, अब वो जो सारे डेज थे वो ऐसे थे, मतलब काफ़ी संतुष्टि मिलती थी, रोज़ एक्स्ट्रा अंडे खा रहे थे, दिन में वाइन पी रहे थे, रात को ब्रांडी पी रहे थे, मतलब काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। It was a temptation to keep Tricky, uh, uh, on as a permanent guest, but I knew Mrs. Pumphrey was suffering and after a fortnight felt compelled to phone and tell her that the little dog had recovered and was awaiting collection. ठीक है, मतलब काफ़ी ज़्यादा टेम्पटेशन हो रही थी कि भाई ट्रिकी को जो है यहीं रख लेते हैं, जिससे मिसेस पम्फ्रे जो है हमें खाना भेजते रहेगी और खू-, हम खूब इंजॉय करते रहेंगे। बट दूसरी तरफ मुझे ये भी पता था कि मिसेस पम्फ्रे जो है वो कितना सफ़र कर रही हैं, वो कितना अलोन फील कर रही होंगी, कितना परेशान होंगी ट्रिकी के लिए। तो उस रात की बात है, मैंने जो है मिसेस पम्फ्रे को फ़ोन किया और उन्होंने बताया कि आप ट्रिकी को ले जा सकती हैं, ट्रिकी आप बिल्कुल ठीक है। Within minutes, about 30 feet of gleaming black metal drew up outside the surgery. कुछ ही मिनटों में, सिर्फ जैसे ही मैंने बताया उसके कुछ मिनटों में भाई अच्छी काली गाड़ी जो है आकर बाहर सर्जरी के खड़ी हो गई। The chauffeur opened the door. Chauffeur कौन होता है बेसिकली, जो या तो ड्राइविंग कर रहा है ना, जो मतलब ज़्यादातर एरेंड्स अटेंड करता है। And I could just make out the figure of Mrs. Pumphrey almost lost in the interior. ठीक है, और डोर ओपन होता है और मिसेस पम्फ्रे निकल कर आती हैं। Her hands were tightly clasped in front of her. Her lips trembled. Oh, Mr. Herriot, do tell me the truth. ठीक है, अब उनके हाथ जो वो ऐसे ऐसे कर रही होती है और उनके होंठ जो है वो लड़खड़ा रहे होते हैं, कप कपा रहे होते हैं, और वो कहती है मिस्टर हैरियट सच बताइए, है ना, क्या चल रहा है, क्या अपडेट है। Is he really better? Yes, he is fine. क्या वो सच में ठीक है? तो मैंने बोला कि हाँ, वो डेफिनेटली ठीक है, वो फाइन है। I walked through the house into the garden. A mass of dogs was hurtling round and round the lawn, and in their midst, ears flapping, tail waving, was the little golden figure of Tricki. अब मैं जो है वहाँ से गार्डन की तरफ गया और वहाँ सारे जो डॉग्स हैं वो खेल रहे थे और उनके बीच में जो है एक छोटा सा डॉग जो अपने ईयर्स फ्लैप कर रहा था, टेल अपनी हिला रहा था, गोल्डन फिगर का ट्रिकी था। In two weeks he had been transformed into a lithe hard muscled animal. He was keeping up well with the pack, stretching out in great bounds, his chest almost brushing the ground. ठीक है, और दो हफ्तों में वो पूरा ट्रांसफॉर्म हो गया था, मतलब मस्क्यूलर हो गया था, मसल वसल आ गए थे, लीन हो गया था और काफ़ी अच्छा लग रहा था। I carried him back along the passage to the front of the house. मैं उसको वापस लेकर आया हाउस में, और फ्रंट साइड में। The chauffeur was still holding the car door open and when Tricky saw his mistress he took off from my arms in a tremendous leap and sailed into Mrs Pumphrey's lap. और जैसे ही ट्रिकी ने जो है देखा कि सामने मिसेस पम्फ्रे हैं, वो जल्दी से मेरी गोद से उछलकर मिसेस पम्फ्रे की गोद में जाकर बैठ गया। She gave a startled ooh and then had to defend herself as he swarmed over her, licking her face and barking. अब वो एकदम शॉक हो जाती हैं और सडन जो है ट्रिकी इतना खुश हो जाता है कि उनको पूरा लिक कर रहा होता है, चाट रहा होता है। During the excitement, I helped the chauffeur to bring out the beds, toys, cushions, coats and bowls, none of which had been used. ठीक है, जब वो ये सब चल रहा था इतने में जो शॉफर था उसको मैंने सारी जो भी चीज़ें थी वापस की जो कभी भी मैंने यूज़ नहीं की। As the car moved away, Mrs Pumphrey leaned out of the window, tears shone in her eyes. और जैसे ही कार चलने लगी मिसेस पम्फ्रे जो है वो विंडो से बाहर निकलती हैं और उनकी आंखें जो है उसमें आंसू होता है। Her lips trembled. Oh Mister Herriot, she cried, how can I ever thank you, this is a triumph of surgery. ठीक है, अब वो बोलती हैं कि भाई मैं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूं, ये एक सर्जरी की जीत है। तो यहाँ पे देखा जाए तो कोई सर्जरी हुई नहीं थी, बस ये था कि बस ट्रिकी को जो है एक्टिव रखा जाए और कम खिलाया जाए तो वो अच्छा रहेगा। और अब ट्रिकी भी ऑब्वियसली उसने ये सारी चीज़ें इंजॉय करना सीख ली थी, उसके लिए सब अब कॉमन हो गया था, तो डेफिनेटली अब ये सारी प्रॉब्लम्स दोबारा नहीं होने वाली थी। और इसी तरीके से यहाँ पे सर्जरी की जीत हुई विदाउट एनी सर्जरी। ठीक है, तो यहाँ पे आपका चैप्टर खत्म होता है। इसके वर्ड मीनिंग्स और क्वेश्चन आंसर्स देख लो। अवेटिंग इंतज़ार करना, ब्लॉटेड फूला हुआ, शॉफर चालक जो गाड़ी चला रहा है, कंपेल्ड मजबूर, कॉन्स्टिट्यूशन रचना, ग्लीमिंग चमचमाती, लिकिंग चाटना, मेट्स नौकरानियाँ, प्लीज्ड प्रश्न, रेजिमे व्यवस्था, रेवरेंटली आदर, रोज्ड जगाना या जागना, सीवियर तीव्र, सपर शाम का खाना, ट्वीड एक प्रकार का ऊनी कपड़ा, एक्सेप्टेड स्वीकार करना, अहेड आगे, एंशियसली व्यग्रता से, ब्लड शॉट रक्त में, बाउंड सीमा, बाउट्स, बाउट्स यहाँ पे मतलब कि उसको जो वॉमिट्स हो रही थी बार बार है ना, बुलेटिन सरकारी समाचार, कारपेट दरी, सेरेमोनियल अनुष्ठानिक, क्लैस्प्ड कसकर पकड़ना, कंसर्न चिंता, कॉन्वालेसिंग स्वास्थ्य लाभ, क्रू जत्था, डॉन ऑन उपस्थित होना, डिले विलंब, डिस्पेयरिंग आशाहीन, डिटरमाइंड निर्धारित, डिस्ट्रॉट व्याकुल, डॉज्ड टाल जाना, डजन दर्जन को कहते हैं, ड्रूपिंग लटकना, एज धार जो होती है, किनोर जो होती है, इनगल्फ्ड घिरा हुआ, एंटायर पूरा संपूर्ण, फेच मतलब कोई चीज़ लेके आना जैसे होता है ना, रिंग फेच कराते हैं डॉग्स को, फ्लैपिंग लहराना, फोर्टनाइट दो सप्ताह का समय, गैंग टोली, गास्पिंग हाफना, ग्लांस झलक, ग्रेहाउंड एक मतलब जो शिकार करने वाला डॉग होता है ना वो, हार्नेस कवच, हैसन जल्दी, होवर्ड मंडराना, यूजली बेहद, हर्टलिंग जोर से फेंकना, इग्नोर्ड अवलय करना है ना, इमीडिएटली तुरंत, इनहेल्ड सांस लेना, इंस्पेक्टिंग निरीक्षण, इंटीरियर आंतरिक, जॉसलिंग धकेलना, कैप्टन आई नज़र रखना, लेप्ट छलांग लगाना, लाइबल संभाव्य, लिस्टलेस उदासीन, लिथ मुलायम, डक्टाइल नमनीय, लॉल्ड आराम से, लंबागो कटिता कटिवात, लग्जरियसली विलास से, मेड अप कृत्रिम, मालन्यूट्रिशन कुपोषण, मार्च्ड ले जाना, मेंशन्ड उल्लिखित करना, मिस बीच में, मिस्ट्रेस अध्यापिका, लेकिन यहाँ पे मिस्ट्रेस कौन है, ओनर, मोशनलेस स्थिर, ओकेजन अवसर, पेंटिंग हाफना, पैसेज मार्ग, पैथेटिक दयनीय, पैटेड पीठ थपथपाना, पाइन विलाप करना, पिथ राउज जागना या जगाना, प्लेंटी बहुत सारा या खूब, पुल्ड अप खींचना, रैपिड तीव्र, रेलेंट नरम पड़ना, र्यूमी नम, रग गलीचा, रश्ड जल्दी करना, स्क्रीमेजेस हाथापाई, सेट ऑफ कोई चीज़ शुरू करना, शैगी झबरा सा होना है ना, शॉक्ड हैरान रह जाना, स्लाइटली थोड़ा, स्लॉप्ड बहाना, स्निफिंग सूंघना, साउंड ध्वनि, स्क्वाश्ड कुचलना, स्टेयर्ड देखना, स्टार्टल चौंकना, स्ट्रेचिंग आउट पसर जाना, स्ट्रिक्ट कठोर, स्टफ सामग्री या कोई भी जो भी सामान है, सर्ज्ड लहर उठना, सर्जरी शल्य चिकित्सा, सस्टेन निरंतर, स्वाम्ड झुंड में होना, स्वूंड अचेत होना, टैकल पकड़ना, टेम्पटेशन प्रलोभन, टॉटरिंग डगमगाने वाला, ट्रैम्पल्ड रौंदना, ट्रांसफॉर्म तब्दील, ट्रीटमेंट इलाज करना, ट्रेम्बल्ड थरथराना, ट्रेमेंडस अतिबृहत, ट्रॉटेड त्राटक किया, वॉमिटिंग उल्टी, वैग हिलाना, वेलिंग शोकपूर्ण, वार्डरोब अलमारी, विम्पर ठिनठिनाना, वंडर्ड आश्चर्य या सोचना, रैप्ड लपेटा हुआ, रंग मलना। ठीक है, अब इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स देख लो। Why is Mrs Pumphrey worried about Tricky? Tricky, Tricky के लेकर मिसेस पम्फ्रे जो है वो चिंतित क्यों थी? Mrs Pumphrey is worried about Tricki because he is ill. He has refused to eat food and had bouts of vomiting. Mrs Pumphrey जो है वो ट्रिकी को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्या थी, परेशान थी, क्योंकि ट्रिकी जो है काफ़ी बीमार हो गया था और वो कुछ भी नहीं खा रहा था, इवन अपना फेवरेट खाना भी नहीं खा रहा था, है ना। और क्या हुआ, उसको बहुत ज़्यादा जो है वॉमिटिंग्स हो रही थी। What does she do to help him, is she wise in this? उन्होंने क्या किया ट्रिकी की हेल्प करने के लिए, क्या वो सही तरीका था? She had been giving him some little extras between meals to build him up. वो क्या कर रही थी, जो वो खाना खा रहा था उसके अलावा भी उसको काफ़ी स्नैकिंग्स और एक्स्ट्रा खाना दे रही थी। Some malt and cod liver oil, malt खिला रही थी, कॉड लिवर ऑयल दे रही थी। Bowl of Horlicks at night to make him sleep, रात को उसको सोने के लिए हॉर्लिक्स का पूरा पूरा बाउल भर के दे रही थी। She also continues to satisfy his sweet tooth with cream cakes and chocolates. अब उसको जब मना कर रखा था स्वीट केक्स चीज़ें देने के लिए, तो भी वो उसको खिला रही थी क्रीम केक्स और chocolates. She is not wise in doing so, और ये सही नहीं था because over feeding Tricki is worsening his condition, क्योंकि वो ऑलरेडी इतना ज़्यादा मोटा था कि उसको और ज़्यादा खिला खिला के ओवर ईटिंग कराना उसकी कंडीशन और ख़राब कर देता। Instead of improving it, it has made him very fat and lazy. उसको इम्प्रूव करने की जगह उस चीज़ ने क्या किया, जो जो उन्होंने किया उसकी मदद करने के लिए, उसने उसको और ज़्यादा फैट और लेजी बना दिया, जिसकी वजह से वो काफ़ी बीमार पड़ गया। Who does I refer to in this story? ठीक है, आई यहाँ पर किसके लिए बोला गया है, तो I refers to the narrator mister James Herriot, a veterinary doctor. ठीक है, वेट की फुल फॉर्म क्या होती है, वेटरनरी डॉक्टर। ठीक है, और यहाँ पे आई किसके लिए बोला गया है, जो story सुना रहे हैं, जो नरेट कर रहे हैं, कौन है जो, मिस्टर James Herriot. ठीक है, is the narrator as rich as Tricki's mistress? ठीक है, जैसे मिसेस पम्फ्रे हैं वो काफ़ी अमीर दिख रही थी क्योंकि वो वाइन ब्रांडी पता नहीं क्या क्या भेज रही थी, और ट्रिकी को भी काफ़ी ऐसा ही रखती थी वो, उसके सोने का अलग, उसके खाने का अलग, है ना। तो क्या नरेटर भी उतने ही अमीर थे? तो no, the narrator is not rich as rich as Tricki's mistress, ऐसा नहीं था, क्योंकि अगर ऐसा होता तो उनको इतना मतलब मज़ा नहीं आ रहा होता ब्रांडी वाइन एक्स वगैरह जो आ रहे थे वो खाने में, तो उससे पता चलता है कि नहीं। और ऑब्वियसली एक वेट जो है वो इतना ज़्यादा नहीं कमाते हैं। ठीक है, how does he treat the dog, उन्होंने डॉग को कैसे इलाज किया उसका, वो बताना है तुम्हें पूरा। Mister Herriot treats Tricki just like he would treat an overweight and lazy dog. उन्होंने कोई सर्जरी नहीं की, कोई औजार नहीं चलाए, कोई उसको मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं दिया, बस जैसे एक लेजी और ओवरवेट डॉग को ट्रीट किया जाता है वैसे उन्होंने ट्रीट किया। There he does not give him much food to it, उसको जो है ज़्यादा खाने को नहीं दिया। He cuts down his food intake and keeps him under strict observation for the initial days at hospital. शुरुआत के दिनों में उन्होंने क्या किया, उसका खाना पीना बिल्कुल बंद कर दिया, है ना। He gradually increases Tricki's food and set him free for physical activities to improve his health. फिर धीरे धीरे उन्होंने ट्रिकी को खाना देना शुरू करा, उसको वो बाहर ले जाते थे, बाहर वो दूसरे डॉग्स के साथ खेलता था, जिससे क्या होता था उसको फिजिकल एक्सरसाइज करने को मिलती थी, जिससे वो एक्टिव हो और उसकी हेल्थ अच्छी हो।
Why is he tempted to keep Tricki on as a permanent guest? ऐसा क्या था, किस चीज़ का ऐसा प्रतिलोभन हो रहा था कि उन्होंने पहले तो ये सोचा कि ट्रिकी को परमानेंटली यहाँ रख लेते हैं, मतलब मिसेस पम्फ्रे को बोल देते हैं कि अभी वो ठीक नहीं है, अभी उसको और इलाज की ज़रूरत है। तो it was a temptation to keep Tricki as a permanent guest. It was because Mrs Pumphrey started sending fresh eggs two dozen at a time. तो टेम्पटेशन क्या आती है कि भाई मिसेस पम्फ्रे जो है दो दर्जन मतलब 24 अंडे जो हैं एक टाइम पर भेज रही थी ट्रिकी के लिए। The staff of Mister Herriot ate these eggs, और वो कौन खाता था, सारे डॉक्टर्स और स्टाफ वाले खाते थे। There came bottles of wine etcetera, और फिर वाइन की बॉटल्स आने लगी। It was really a great thing for them, और ये चीज़ वो लोग काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। Mister Herriot does not give these to Tricki, और ट्रिकी को वो ये सब चीज़ें ऑब्वियसली किसी डॉग को आप कैसे दे सकते हो, है ना। बट मिसेस पम्फ्रे जो है अपने प्यार में ये सारी चीज़ें कर रही थी, बट ट्रिकी को नहीं देकर वो लोग खुद खा रहे थे, और इसी वजह से उनको एक प्रतिलोभन हो गया था कि क्या ट्रिकी को हम परमानेंटली यहीं रख लें ताकि ये सब चीज़ें आती रहें और हम इंजॉय करते रहें और खाते रहें। Why does Mrs Pumphrey think the dog's recovery is a triumph of surgery? ठीक है, मिसेस पम्फ्रे को ऐसा क्यों लगा कि जो डॉग उनका ठीक हो गया था ट्रिकी, तो ये एक सर्जरी की जीत है। She thinks so because it is the surgery that is hospital. It has made Tricki all right. Its stay at the surgery has cured its of its illness. ठीक है, उन्हें ऐसा क्योंकि ऑब्वियसली सर्जरी क्या था, हॉस्पिटल था, है ना, तो उन्होंने यही लगा कि मेडिकेशन वगैरह देके हॉस्पिटलाइज करके उसको ठीक किया, बट ऐसा कुछ भी नहीं था। अब थिंक अबाउट इट वाले देखो। What kind of a person do you think the narrator, a veterinary surgeon, is? Would you say he is tactful as well as full of common sense? देखो 2012 का क्वेश्चन है ये कि आपको क्या लगता है कि जो नरेटर है हमारे, जो वेट हैं, जो मिस्टर हैरियट है, वो किस तरीके के पर्सन हैं? क्या आप क्या बोलोगे कि वो टैक्टफुल है या फिर उनमें कॉमन सेंस था? ये सब बताना है आपको। तो the narrator, a veterinary surgeon, is a capable and wise doctor. तो आपने जैसे देखा, हमने story में देखा था, हमें ये पता चला कि वो काफ़ी केपेबल हैं अपने काम में, काफ़ी स्किल्ड हैं और काफ़ी उनमें क्या है, बुद्धि है। He handles Tricki properly which shows that he is sincere about his profession. उन्होंने बिना किसी मेडिसिन के, बिना कोई एक्स्ट्रा चीज़ें करके ट्रिकी को काफ़ी अच्छे से उसका इलाज किया, जो चीज़ दिखाती है कि उनका प्रोफेशन को लेके वो कितना सिंसियर है। He does not operate upon the dog unnecessarily and cures him by altering his diet and activities. उन्होंने कोई भी ज़्यादा उसको कोई अननेसेसरी कोई चीज़ नहीं की, कोई ऑपरेशन नहीं किया, कुछ नहीं किया, बस उसकी जो है डाइट और उसकी एक्टिविटीज़ को थोड़ा सा ऑल्टर किया। He is a tactful person as he knew exactly how to convince Mrs. Pumphrey to hospitalize Tricki for a surgery. Tactful person तो वो थे, उन्होंने दिमाग लगाया, उन्हें पता था कि भाई मिसेस पम्फ्रे को मनाना बहुत मुश्किल है, तो उन्होंने दिमाग लगा के सोचा और उस तरीके से उन्होंने मनाया। It may be selfishness because he gets jute supplies from Mrs Pumphrey for Tricki, but it is not a mean quality. ठीक है, और, और हो सकता है कि भाई थोड़ा सा उन्होंने जो है ये किया, स्टार्टिंग में थोड़ा टेम्पटेशन हुआ, बट उन्होंने जो है ट्रिकी को ठीक भी किया और फिर उन्होंने जो है मिसेस पम्फ्रे की हालत समझ के उनको फ़ोन भी किया। तो ये कोई मेन क्वालिटी नहीं है, कोई गलत बात नहीं है। तो ऑब्वियसली उनमें कॉमन सेंस भी था, वो टैक्टफुल भी थे और वो वाइज भी थे। ठीक है, इस तरीके से आपको लिखना है। क्लियर हो गया? Next, do you think Tricki was happy to go home? What do you think will happen now? ठीक है, आप, आपको क्या लगता है कि ट्रिकी खुश था घर जाने में और आपको क्या लगता है कि आगे क्या हुआ होगा? Yes, Tricki was happy to go home. Obviously उस जो देखा हमने उससे यही पता लगा कि भाई ट्रिकी जो है वो काफ़ी खुश था घर जाने के लिए। It is seen in one fact when Mrs Pumphrey comes to the surgery to take Tricki home, it jumps into her lamp lap. और ये चीज़ हमने कैसे देखी कि जब ट्रिकी को मिसेस पम्फ्रे लेने आई तो वो जो है उनकी गोद में जल्दी से कूद कर चले गया। It swarms over her, it also licks her face out of great excitement. और ऑब्वियसली जब भी डॉग्स को कोई इंसान बहुत पसंद होता है तो वो क्या करते हैं, उनको पूरा लिक करने लगते हैं। I think that Mrs Pumphrey will now be careful about Tricki's diet and health, क्योंकि वो इतना दूर रह चुकी थी ऑलरेडी ट्रिकी से, तो अब वो जो है ध्यान रखेंगे ट्रिकी का और उसकी डाइट का। She may also give him exercise daily as prescribed by the vet earlier. और जो जो वेट ने बताया उनको करने के लिए वो सारी चीज़ें अब वो ट्रिकी की हेल्थ को लेकर करेंगी। Do you think this is a real life episode और mere fiction और it is it a mixture of both? आपको क्या लगता है, क्या ये रियल लाइफ एपिसोड है या फिर सिर्फ काल्पनिक चीज़ थी या फिर दोनों का मिक्सचर? तो the story seems to be a mixture of both. अगर हम देखें नॉर्मली तो दोनों चीज़ों का मिक्सचर है कि भाई रियल लाइफ भी है और थोड़ा फिक्शन भी है। It may be possible for rich persons to overfeed their pets due to love. देखो ये रियलिटी में भी होता है कि जो रिच लोग होते हैं वो अपने डॉग्स वगैरह से इतना प्यार करते हैं कि उन्हें कुछ भी खिला देते हैं। But it is unlikely for a veterinary doctor to go out of the way and lie in order to save an animal. लेकिन ये चीज़ जो है वो रियल नहीं लग रही थी, ये चीज़ फिक्शनल थी कि एक वेट जो है वो अपने मतलब, मतलब पूरी कोशिश करके झूठ बोल के हर तरीके से करके जो है ट्रिकी को सेव करता। It is also unusual for anyone to consume food which is given in the name of a pet's health. और दूसरी चीज़ फिक्शनल क्या लगी कि भाई ऐसा कोई नहीं होता कि जो इतना कुछ खा ले किसी पेट के नाम पे ना, तो यहाँ पे जो है दोनों का मिक्सचर था ये। बस इसी के साथ आपका ये जो चैप्टर है छोटा सा वो यहाँ फिनिश होता है। ठीक है, तो आज की क्लास यहाँ ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.